तो दोस्तो आज की इस वीडियो में जो आपका SSE MTS का एक्जाम चल रहा है उसके हम बात करेंगे तो आपकी जो तीनों शिफ्ट रहेंगी उनके लिए most expected, most repeated questions को आज हम इस वीडियो में cover करेंगे ये सभी जो questions होंगे, सभी exam based questions होंगे, जिस तरीके के questions, जिस pattern पे आपके questions MTS के exams में पूछे जा रहे हैं, उसी type पे आपको ये questions प्रोवाइड कराए गए हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला question क्या है तो हमारा पहला question है, what is the SI unit of magnetic flux density तो magnetic flux density की SI unit क्या होती है, तो हमारा answer हो जाएगा Tesla Tesla जो होती है, यह SI unit होती है, magnetic flux density की अब SI unit जो होता एक important topic रहता है, इस वीडियो में हम जितने भी topic discuss करेंगे हर एक topic की आपको separate video मिल जाएगी channel पे, all static gk topic के नाम से playlist पना दी गई है उसमें सारे topic cover करे जाएगे, तो SI unit की separate video आपको वहाँ पे मिल जाएगी अगला question देखते हैं, who was the first chairman of ISRO, तो Indian Space Research Organization ISRO के पहले chairman कोन थे तो आप सबको पता होगा हमारा answer हो जाएगा विक्रम सारा भाई, विक्रम सारा भाई जो थे ये पहले chairman थे इस रोके और साथी साथ ये founder भी रहेंगे इस रोके इंद्र धनुष excise is conducted between India and Dash, तो इंद्र धनुष excise जो है इंडिया और कौन सी country के बीच में होती है तो हमारा answer हो जाएगा United Kingdom, तो इंद्र धनुष जो excise है ये एक excise है इंडिया और United Kingdom के बीच की अब जितनी भी excise होंगी उसकी भी separate वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी आप उसको भी देख सकते हैं अगला question देखते है तो तमाशा जो है एक dance होता है कौन सी state से related है तो हमारा answer हो जाएगा महरास्ट महरास्ट state का एक popular dance होता है तमाशा dance महाबोधी temple is located in which state of India तो महाबोधी temple जो है इंडिया की कौन सी state में located है तो temple से related भी एक question जात तर हर exam में पूछा जाता है तो हमारा answer हो जाएगा बिहार बिहार जो state है वहाँ पे located है महाबोधी temple महाबोधी temple किस से related होता है तो गौतम बुद्ध से related रहेगा महाबोधी temple महाबोधी temple जो है यह वही जगे रहेगी जहाँ पे गौतम बुद्ध ने knowledge की प्राप्ति करी थी यह located है बिहार में अगला कोशन देखते हैं Who is the author of the book by by corona by by corona जो book है उसके author कौन है किसके द्वारा इस book को लिखा गया है तो हमारा answer हो जाएगा प्रदीब कुमार श्रिवास्तव प्रदीब कुमार श्रिवास्तव जो है इनके द्वारा book लिखी गई है by by corona अगले कोशन पर बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि SSC MTS का जो आपका 2022 का एक्जाम चल रहा है उसके लिए expected और repeated कोशन की एक e-book हमारे द्वारा launch करी गई है जो कि सिर्फ आपको 49 रुपीज में provide कराई जा रही है previous year 2021 के कोशन को भी इस e-book में include किया गया है वो भी आपको end में provide कराए जाएंगे अगर आप interested हो तो link आपको description में provide कराए गया है आप description में जाके इस e-book को buy कर सकते हैं payment करने के बाद आपको page पे ही रुखना है वही पे आपको file मिलेगी वो आपको अपने system में download कर लेनी है अगर आप किसी कारण की वज़े से file को download नहीं कर पाते तो नीचे हमारी Gmail ID है आप इस पर directly mail कर सकते हैं अगला question देखते है हमारा नालंदा यूनिवस्टी और विक्रम शिला यूनिवस्टी are in which state of India तो दोनों ही most important और इंडिया की सबसे पुरानी यूनिवस्टी में गिने जाने वाली यूनिवस्टी रहती है तो ये कौन सी state में located है तो आप सबको पता है हमारा answer हो जाएगा बिहार बिहार state में located है नालंदा यूनिवस्टी भी और साथी साथ विकरम शिला यूनिवस्टी भी कुद्रमुक नेशनल पार्क is located in which state of India तो कुद्रमुक नेशनल पार्क जो है ये इंडिया की कौन सी state में located है तो हमारा answer हो जाएगा करनाट का करनाट का state में located है कुद्रमुक नेशनल पार्क अब अगर नेशनल पार्क की बात करी जाए तो 104 नेशनल पार्क जो इंडिया के रहेंगे उसके 104 के 104 नेशनल पार्क हम अपनी separate वीडियो में डिसकस कर चुके हैं उससे बाहर आपको नेशनल पार्क से question नहीं मिल सकता तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं उसमें आपके सा हमारे नेशनल पार्क कबर हो जाएंगे अगला question देखते हैं सूर्सागल लेक इस located in which state of इंडिया तो सूर्सागल लेक जो है ये इंडिया की कौन सी located है अब जितनी भी organization रहेंगे आप ये ज़रू ध्यान रखें कि जितनी भी organization है उनका headquarter कहां पे है उनके current time में head कौन है और उनका establishment कब हुआ है ये question exams में अक्सर ही पूछे जाते हैं तो अगर आशियान की बात करी तो association of southeast Asian nations जो है ये इसकी full form रहेगी member countries पूछी जा सकती है आपसे तो 10 member countries है आशियान organization की वो भी आपको पता होनी चीए पहले आपको ये पता होना चीए कि कब found करी गई थी तो 8 अगस्त 1967 में found किया गया था आशियान को आपसे अभी ये question भी पूछे जाने लगे हैं कि found कहां पे कौन सी country में करी गई थी तो Thailand में found किया गया था आशियान को तो ये आपको ध्यान रखना है अगर member countries की बात करी जाए तो Indonesia, Philippines, Thailand, Vietnam, Myanmar, Malaysia, Cambodia, Laos, Singapore, Brunil और तिमोर लेस्ट है ये जो हैं 10 member countries हैं आशियान की इंडिया जो है इसका member नहीं है ये भी आपसे exam में question पूछा जा सकता है अगला question देखते हैं World health day is observed every year on तो days के उपर एक question हर exam में पूछा जाता है तो world health day कब होता है तो हमारा answer हो जाएगा 7th April हर साल 7th April को world health day के रूप में मनाया जाता है Who is known as the father of evolution तो father of evolution के नाम से किसको जाना जाता है तो हमारा answer हो जाएगा Charles Darwin Charles Darwin को father of evolution के नाम से भी जाना जाता है Which vitamin is also known as anti-infection, anti-cancer vitamin तो कौन सा vitamin होता है जिसको anti-infection और anti-cancer vitamin भी बोला जाता है तो हमारा answer हो जाएगा vitamin A vitamin A जो होता है इसको anti-infection, anti-cancer vitamin भी बोला जाता है और ये जो होता है इसकी कमी की वज़े से कौन सी बिमारी होती है तो night blindness जो होता है वो बिमारी होती है vitamin A की कमी की वज़े से अगला question देखते हैं Who is the author of the book? The Republican Ethic. The Republican Ethic book के author कौन है? तो हमारा answer हो जाएगा रामनात कोविंद. रामनात कोविंद जो है जो की current time में President है इंडिया के, इनके द्वारा book लिखी गई है The Republican Ethic. Which of the following person is also known by the name? देशबंदू. देशबंदू के नाम से किसको जाना जाता था? तो निकनेम्स की भी separate वीडियो चैनल पर आपको मिल जाएगी हमारा answer हो जाएगा चितरांजन दास. तो चितरांजन दास को देशबंदू के नाम से भी जाना जाता था. What was the language of the people in the period of Moran Empire? तो Moran Empire के टाइम पे कौन सी language यूज करी जाती थी? तो हमारा answer हो जाएगा पाली. तो Moran Empire में जो लोग थे उनके द्वारा पाली language का यूज किया जाता था. After leaving the Congress, सुबाश चंदर बोस formed his own party in 1939 which was named. तो सुबाश चंदर बोस ने 1939 में अपनी एक खुद की पार्टी बनाई थी Congress को, इंडिया नेशनल Congress को नो ने छोड़ दिया था. तो वो जो उनके द्वारा पार्टी बनाई गई थी अपनी, उसका क्या नाम था? तो हमारा answer हो आपको ध्यान रखना है कि 1939 में इसको found किया गया था. अगला question देखते हैं, All India Muslim League was founded in which year? तो All India Muslim League को कब found किया गया था? तो हमारा answer हो जाएगा 1906. बंगलादेश में found किया गया था 1906 में All India Muslim League को. Monuments of Hampi which was included in the list of UNESCO World Heritage Site is located in. तो Monuments of Hampi जो हैं जो की include करे जा चुके हैं UNESCO World Heritage Sites में, तो उसको कहां पे located है? तो जितनी भी UNESCO World Heritage Sites रहेंगी इंडिया की, वो आपको जरूर पता होना चाहिए कि वो कहां पे located है? तो हमारा answer हो जाएगा करनाट का. तो करनाट का जो स्टेट रहेंगी वहाँ पे located है? Monuments of Hampi. Who was the last nawaab of Bengal? तो नawaab of Bengal कौन थे? लास्ट आगरी नawaab of Bengal कौन थे? तो हमारा answer हो जाएगा मनसूर अली खान. मनसूर अली खान जो थे? ये लास्ट नवाब थे बंगाल के. When was the battle of Buxer fought? Battle of Buxer कब लड़ी गई थी? तो हमारा answer हो जाएगा 22 October 1764. 22 October 1764 में लड़ा गया था battle of Buxer को जितनी भी battles लड़ी गई हैं इंडिया के अंदर. या फिर इंडिया के द्वारा जितनी भी battles लड़ी गई हैं. उसकी separate वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगी. य इसमें 150 से जादा topic cover करे गए हैं. लिंक आपको description में मिल जाएगा. प्लेलिस्ट का आप इसको ज़रूर देख लें. ये काफी जादा important रहने वाली है. एक तरीके से game changer प्लेलिस्ट है आपके exams के लिए. अगला question देखते हैं. तो डेली सल्तनत के इकलोते king कौन है जिनकी death हुईती battlefield पे. बैटल फील्ड पे जिनको मार दिया गया था. तो हमारा answer हो जाएगा इबराहिम लोधी. तो लोधी वंश के जो आकरी ruler थे इबराहिम लोधी. ये इकलोते king रहेंगे डेली सल्तनत के जिनकी battlefield पे death हुईती. और क किसके द्वारा इनको मारा गया था. तो बाबर के द्वारा इनको मारा गया था. अगला question देखते हैं. Who is called Frontier Gandhi? Frontier Gandhi के नाम से किसको जाना जाता था तो हमारा answer हो जाएगा खान अब्दुलकफार खान. आप सबको पताएगे खान अब्दुलकफार कान कौन है? खान अब्दुलकफार कान जो है ये पहले non-Indian है जिनको की इंडिया के सबसे highest honor भारत रतन से सम्मानित किया गया थ ये आपको पता होना चाहिए, पाकिस्तान कंटरी के रहेंगे, इनको Frontier Gandhi के नाम से जाना जाता था. Quit India Movement was launched by Mahatma Gandhi Inn. Mahatma Gandhi के द्वारा Quit India Movement को launch किया गया था, कब किया गया था? तो हमारा answer हो जाएगा 1942. Basic question रहता है, लेकिन Mahatma Gandhi के द्वारा जितने भी monuments lead करे गए हैं या part लिया गया है, वो कब establish हुए, कब found किये गए? यह आप ध्यान रखे, Mahatma Gandhi South Africa से India 1915 में आये थे, उसके बाद 1915 से लेके 1947 तक जितने भी आंदूलन में Mahatma Gandhi के द्वारा part लिया गया है, उनके year आपको ज़रूर ध्यान रखने हैं, exams में पूछे जाते हैं. अगला question देखते हैं, web pages are saved in which of the following format, तो web pages जो होते हैं, वो कौन से format में save होते हैं, तो यह आपको पता होना चाहिए, STML जो format होता है, Hypertext, Markup Language, उसमें ही web pages को save किया जाता है. When is the national press day observed? National press day कब होता है, तो हमारा answer हो जाएगा 16 November, 16 November को हर साल observe किया जाता है, national press day के रूप में, एक आपको days की separate video मिलेगी हमारे channel पे, जिसमें की 2021 के सारे days आपको discuss करे गए हैं, और साती सात जो theme रहेंगी, theme exam में पूछी जाती हैं, वो दोनों चीज आपको उस video में मिल which among the following river is also known by the name, यालोंग टेसंगो, तो यालोंग टेसंगो के नाम से कौन सी river को जाना जाता है, basic question रहता है, कितनी बार हम अपने channel पे discuss कर चुके हैं, हमारा answer हो जाएगा ब्रहमपुत्र river, ब्रहमपुत्र river को तिबबत के अंदर यालोंग टेसंगो के नाम से जाना जाता है अभी हमने पीछे ही डिसकस करा था कि विकरम शिला यूनिवरस्टी बिहार स्टेट में located है, तो ये किसके द्वारा establish करी गई थी, तो हमारा answer हो जाएगा धरमपाल, तो पाल डाइनेस्टी के ruler थे धरमपाल, इनके द्वारा establish किया गया था विकरम शिला यूनिवरस्टी को who brought the civil services in India, तो civil services जो होती है, वो इंडिया में किसके द्वारा लाई गई थी, तो हमारा answer हो जाएगा Lord Convallis, Lord Convallis के द्वारा civil services को इंडिया के अंदर लाया गया था who was the first person to call Mahatma Gandhi as father of nation, तो Mahatma Gandhi को father of nation सबसे पहली बार किसने कहा था, या फिर Mahatma Gandhi को जो title दे दिया गया था father of nation का, वो किसने दे दिया, तो हमारा answer हो जाएगा सुबाश चंद्र बोस, सुबाश चंद्र बोस पहली वेक्ती थे जिनके द्वारा Mahatma Gandhi को father of the nation बुलाया गया था which city is known as the coal capital of India, coal capital of India किसको कहा जाता है, कौन से city रहेगी, तो हमारा answer हो जाएगा धन्बद, तो धन्बद जो जगे है, एक city रहेगी जिसको की coal capital of India के नाम से जाना जाता है, most important question the yellow color of mangoes is due to the presence of, तो जो mangoes होते हैं, जो आम होते हैं, उनमें जो color होता है, yellow color होता है, वो किस कारण की वज़े से होता है, तो हमारा answer हो जाएगा carotene, carotene जो होता है, ये present होता है mangoes में, जिस कारण की वज़े से mangoes का जो रंग होता है, वो हलका सा yellowish होता है, अगर आपने green mango देखे होंगे तो उनका जो कलर होता है ओकिस वाजय से होता है तो खलो फर जो होता है उसकी प्रेज़ेंड की वज़े से मैंगो जो होते है वो green घर बीजेश्थि안 की वाजय से आनटाए जाता जाता है जिसकी DNA की गुदावरी River originates from गुदावरी जो river है यह कहा में और्यजिनेट होती है तो rivers के उपर भी आपको separate video मिल जाएगी हमारा answer हो जाएगा तरंबकेश्वर तरंबकेश्वर जो जगे है वहां से originate होती है गुदावरी River what is not taken from the Government of India Act 1935 in the Constitution of India तो given चार options में से कौन सी चीज है जो कि हमने Government of India Act 1935 से नहीं ली है तो हमारा answer हो जाएगा fundamental rights fundamental rights जो होती है यह हमने Government of India Act 1935 से नहीं लिया है बाकी जो हमारी तीनों options रहेंगे यह हमने Government of India Act 1935 के थुरू add किया है हमारे Indian constitution में Federal scheme Government of India Act 1935 से add करी गई है और Public Service Commission को भी add किया गया है तो यह तीनों रहेंगे fundamental rights नहीं किया गया अगला question देखते है दी जवाहरलाल नहरू port is located in जवाहरलाल नहरू port कहां पे है तो हमारा answer हो जाएगा मुंबई जिसको की financial capital of India के नाम से भी जाना जाता है human artist covered by a double membrane called तो जो हमारा heart होता है वो एक double membrane से cover होता है तो उस double membrane को क्या कहा जाता है तो हमारा answer हो जाएगा pericardium pericardium जो होती है एक double membrane होती है जिससे cover होता है हमारा human heart shipki la pass is located in which state of India और union territory तो हमारा answer हो जाएगा हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश जो state है इंडिया की वहाँ पे located है shipki la pass तो passes की भी separate video आपको चैनल पे प्रोवाइड कराई जा चुकी है जिसमें सारे passes इंडिया के अंदर जितने भी passes है वह कौन सी state में located है यह हमने discuss करे हैं अगला question देखते हैं which gas is also known as stranger gas कौन सी gas को stranger gas बोला गया है तो हमारा answer हो जाएगा xenon xenon gas को stranger gas भी बोला जाता है the joint sitting of the parliament is presented over by तो president कौन होते हैं जो joint sitting होती है parliament की उसको preside कौन करता है उसको head कौन करता है तो हमारा answer हो जाएगा speaker of loksabah speaker of loksabah जो होते हैं यह head होते हैं joint sitting के parliament की current time में कौन है तो om villa जो है वो current time में speaker है which of the following dams has been built on the river Krishna तो Krishna जो river है उसके उपर कौन सा डैम बना हुआ है तो हमारा answer हो जाएगा नागरजुन सागर डैम नागरजुन सागर डैम जो है यह बना हुआ है कौन सी state में रहेगा तो हमारी आंदरप्रदेश state रहेगी और तेलंगना दोनों की border पे पाया जाता है नागरजुन सागर डैम को तो दोनों states में से जो भी आपको option मिलेगा वो आपका correct answer हो जाएगा Krishna river आपको ज़रूर ध्यान रखनी है डैम की river exams में काफी जादा पूछे जाने लगी है अगला question देखते है 여기서 in which state is Bhimbeti cave located तो Bhimbeti caves जो है वो कहां पर located है तो हमारा answer हो जाएगाinken अपका ऐग्यापर ध्याप्रदेश अब काफी सारी caves होती बिंदेग्त का cave हो गही मध्यप्रदेश state में अजंता caves हो गई इलोरा caves हो गई, elephant caves हो गई, यह कहां पर located है, तो यह located है महरास्ट state में, तो यह question आपसे exam में अकसर देखने को मिलते हैं, अगला question देखते हैं, दुलिप trophy is related to which of the following sport, दुलिप trophy कौन से sport से related है, तो हमारा answer हो जाएगा cricket, cricket जो sport है उससे related होती है, एक trophy रहेगी, दुलिप trophy, डुंगरी festival is celebrated in which state of India, तो डुंगरी festival कहां पर celebrate किया जाता है, तो हमारा answer हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, तो हिमाचल प्रदेश state का ही एक important festival लेता है डुंगरी festival, which of the following is the ore of mercury, mercury का और क्या होता है, तो आप सबको पता होगा, ये question most important, most repeated question है, तो हमारा answer हो जाएगा cinnaber, cinnaber जो होता है, ये एक और होता है mercury का, who gave the slogan back to the vedas, किसके द्वारा कहा गया था back to the vedas, तो हमारा answer हो जाएगा दयारंद सरस्वती, दयारंद सरस्वती के द्वारा slogan दिया गया था back to the vedas, election of the president is given in which among the following article, तो president जो होते हैं, उनका जो election होता है, वो कौन से article में बताया गया है, तो हमारा answer हो जाएगा article 54, तो article 54 में बताया गया है, president के election के बारे में, reservation in jobs is provided by which article of Indian constitution, तो जो jobs होती है, उसमें जो reservation होती है, SCST reservation होती है, OBC reservation होती है, economical weaker section की reservation होती है, तो यह जो बताया गया है, कौन से article में बताया गया है, कि provide कराई जाती है reservation, तो हमारा answer हो जाएगा article 16, article 16 related होता है reservation in job से, which of the following hormone is also known as emergency hormone, तो कौन सा hormone होता है, जिसको की emergency hormone बोला जाता है तो हमारा answer हो जाएगा adenal, adenalin जो है ये एक hormone होता है जिसको की emergency hormone के नाम से भी जाना जाता है महत्मा गांधी was not associated to which of the following newspaper तो महत्मा गांधी के द्वारा काफी सारे newspaper हैं जो की launch किये गए थे, publish किये गए थे तो इन में से कौन सा newspaper है जो की नहीं है महत्मा गांधी से बाकी तीनों newspaper जो है Indian opinion भी महत्मा गांधी कराएगा Young India भी और Nerv Jeevan भी ये तीनों महत्मा गांधी के द्वारा ही publish किये गए थे, अगला कोशन देखते हैं